हेलो दोस्तों, welcome to Toppers Village. दोस्तों आज हम 12th Maths की जो चैप्टर नंबर 1 है रिलेशंस एंड फंक्शंस की एक्सरसाइज 1.3 के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन नंबर 6 से आगे के क्वेश्चंस करेंगे, क्वेश्चन नंबर 6 भी देखते हैं अभी। तो इस एक्सरसाइज के अंदर कॉम्पोजिट फंक्शन और इन्वर्स फंक्शंस का कंसेप्ट आता है, लगता है इसके अंदर। और जो कंसेप्ट मैं इन्वर्स फंक्शन निकालने के लिए लगाता हूँ वो I think सबसे आसान तरीका है। एक ही लगाता हूँ, एक ही अप्रोच है और वो सबसे आसान अप्रोच है, तो आपको भी उससे मदद मिलेगी। अभी हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 6, इसमें क्या बोला है। देखो क्वेश्चन नंबर 6 आपको एक बार मैं बुक से दिखा देता हूँ, फिर बाद में हम इसमें करेंगे। इसमें बोला है show that f such that from minus one to one to R given by f of x बराबर x upon x plus two is one one. पहले ये बताना है कि ये वन वन है, बाद में क्या बताना है, find the inverse of the function f from minus one to one to range of f. तो इसका फिर हमें इन्वर्स भी निकाल के बताना है। देखो थोड़ा थोड़ा चेंज है, तो हर एक चेंज को, हर एक जो कोई भी चीज़ यहाँ पे लिखी हुई है उसका मतलब आपको समझना है और बहुत आसान तरीका है। देखो आते हैं तो इसका आंसर सबसे पहले क्या बोला है, इसका हमें ना ये बताना है कि ये वन वन है, है ना, हमें शो करना है कि ये वन वन है। तो वन वन के लिए आपको ये जो कंडीशन है इनको इनको लिखने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट ये लिखो एफ ऑफ एक्स बराबर क्या है, x upon x plus two. Inverse कैसे निकालते हैं तो वो तरीका हम क्वेश्चंस में डिस्कस करते रहेंगे, क्वेश्चंस आते रहेंगे, हम डिस्कस करते रहेंगे। तो वन वन है ना, तो वन वन की एक कंडीशन होती है, जब भी हमें किसी फंक्शन को वन वन प्रूव करना हो तो हमें सबसे पहले उसको ऐसा मान लेना चाहिए कि let f of x one बराबर एफ ऑफ एक्स टू। ऐसा मान के अगर हम ये प्रूव कर देते हैं कि एक्स वन बराबर एक्स टू, ओनली ओनली हम ये ले आते हैं एक्स वन बराबर एक्स टू। मैं ओनली क्यों लगा रहा हूँ, क्योंकि कई बार इसके अलावा भी इसके साथ में कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें भी आ जाती है, वो नहीं आनी चाहिए। अगर वो आएगी तो many one, only x one बराबर एक्स टू आया तो वन वन। तो अप्लाई करते हैं, चालू करते हैं। तो ये मैं मान लेता हूँ let f of x one बराबर f of x two. F of x क्या है, x upon x plus two. तो एफ ऑफ एक्स वन क्या हो जाएगा, x one upon x one plus two. F of x two क्या हो जाएगा, x two upon x two plus two. ठीक है, इसको सोल्व करना पड़ेगा, सोल्व करके हम यहाँ तक पहुँचने की कोशिश करेंगे। चलो सोल्व करते हैं इसको। तो क्रॉस मल्टीप्लाई होगा, एक्स वन इन दोनों से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो x one x two plus x one into two two x one, ऐसे ये दोनों बन जाएंगे x one x two plus two x two, ये हो गया। ये नंबर इससे कट गया, टू एक्स वन बराबर टू एक्स टू, फिर बाद में टू से टू भी कट गया, तो फाइनली क्या बचा, एक्स वन बराबर एक्स टू बच गया, ये बच गया। यहाँ पर हम चाहते हैं कि ओनली एक्स वन बराबर एक्स टू ही आए, इसके अलावा और कुछ भी ना आए। तो आप एक बार देख लेना आजू बाजू में कुछ और तो नहीं आया, कुछ भी नहीं आया, बस यही है एक्स वन बराबर एक्स टू ओनली हमें यही मिला। तो इसका मतलब क्या है कि अपना जो फंक्शन है एफ ऑफ एक्स, ये कैसा फंक्शन है, वन वन फंक्शन है, ठीक है। अब अगली चीज़ यहाँ तक हमने प्रूव कर दिया। अगली चीज़ क्या है, find the inverse of the function f from minus one to one to the range of f. यहाँ पे रेंज एफ लिखा था मैंने, बीच में ऑफ लगा दिया, बात एक ही है। तो यहाँ पर ये फ़र्क क्यों आ रहा है, देखो ये है रेंज ऑफ एफ, ये यहाँ पर है आर, समझ रहे हो। देखो ये एफ से लेके यहाँ तक देखो, यहाँ पे कुछ इस तरीके से लिखा हुआ है, यहाँ पे कुछ अलग तरीके से लिखा हुआ है। ऐसा क्यों कर दिया, हम इसका इन्वर्स क्यों निकाल रहे हैं, हमने इसका इन्वर्स क्यों नहीं निकाला। मतलब इस तरीके से इन्वर्स तो इसी का निकालना है, लेकिन इस कंडीशन के अंडर क्यों नहीं निकाला, इस कंडीशन के अंडर क्यों निकालते हैं। तो देखो भाई, जब भी हम किसी फंक्शन का इन्वर्स निकालते हैं तब उसका बाइजेक्टिव होना ज़रूरी है। बाइजेक्टिव मतलब वन वन होना ज़रूरी है और ऑन टू होना ज़रूरी है। तो वन वन तो हो गया ये, है ना, वन वन तो हम डील कर चुके हैं। अब ऑन टू के लिए रेंज को कोडोमेन के बराबर होना ज़रूरी है, है ना, रेंज को कोडोमेन के बराबर होना ज़रूरी है। ये जो कोडोमेन है ना, ये क्या होता है, कभी भी हम ऐसा देखते हैं F from A to B, तो जो दूसरा वाला जो सेट होता है ना, दूसरा वाला जो सेट होता है ये ये कोडोमेन होता है अपना, ठीक है। तो अगर हम इस तरीके से लिखेंगे तो कोडोमेन आर हो जाएगा, अगर हम इस तरीके से लिखेंगे तो कोडोमेन रेंज ऑफ एफ जो भी यहाँ पे लिखा हुआ उसके बराबर हो जाएगा। तो अभी के केस में कोडोमेन क्या है, रेंज ऑफ एफ। यहाँ पे क्वेश्चन में लिखा हुआ क्या है, जो दूसरा वाला सेट है वो क्या है, रेंज ऑफ एफ। तो ऑन टू होने के लिए रेंज को कोडोमेन के बराबर होना चाहिए था, और जानबूझकर क्वेश्चन में कोडोमेन को रेंज के बराबर ही दे दिया, मतलब कोडोमेन को रेंज के बराबर ही दे दिया है। तो रेंज इक्वल टू कोडोमेन हो गया, तो ये ऑन टू भी हो गया, बाइजेक्टिव हो गया वन वन ऑन टू। अब हम इसका इन्वर्स निकाल सकते हैं। अब क्या बोला है, find the inverse of the function this, है ना, अंडर दिस कंडीशन. तो फंक्शन तो वही है अपना एफ ऑफ एक्स, यहाँ पे एफ है ना, तो वही है एफ ऑफ एक्स। अब हमें उसका इन्वर्स निकालना है, inverse of f of x ये हमें बताना है। तो देखो इन्वर्स निकालने के कुछ तरीके होते हैं। मैंने इसकी जब थ्योरी बताई थी तो एक बहुत शानदार वीडियो बनाया था, मैंने अपना बेस्ट देने की कोशिश की थी उसके अंदर, और मैंने वहाँ पे बताया था कि कभी भी यह है process to find inverse of a function, ठीक है, ये उसी के नोट्स हैं, नोट्स आपको मिल जाएंगे Toppers Village डॉट कॉम पर। इसमें दो तरीके, दो स्टेप में हम काम कंप्लीट करते हैं। पहली स्टेप में हम बाइजेक्टिविटी चेक करते हैं, वन वन ऑन टू होना, ये टेस्टिंग है, ये टेस्ट कर लिया हमने। अगर ये टेस्ट पास हो जाता है तो फिर हम आगे आते हैं। अब सबसे पहले y बराबर एफ ऑफ एक्स मानते हैं, फिर x को y की टर्म्स में लिखते हैं, फिर लास्ट में x को f इनवर्स x से रिप्लेस कर देते हैं और y को x से रिप्लेस कर देते हैं और हमें f इनवर्स x मिल जाता है। ये स्टेप्स टेंशन मतलब मैं आपको दोबारा लिख के बता देता हूँ, वन बाई वन एक एक स्टेप को अप्लाई करते हैं। सबसे पहले बाइजेक्टिव चेक हो गया। अब यहाँ पे सबसे पहले आप क्या करो, पहली स्टेप ये होती है y बराबर एफ ऑफ एक्स है ना, y बराबर एफ ऑफ एक्स ये ऐसे मान लो, माना, तो let y equal to f of x, f of x मतलब ये पूरा लिख लो, x upon x plus two लिख लिया ऐसे। दूसरी स्टेप क्या है, represent x in terms of y, x को ना y की टर्म्स में लिखो। अभी देखो क्या है, y x की टर्म्स में है, y अकेला है, x अंदर फंसा हुआ है। हम चाहते हैं कि x in terms of y लिखें, x अकेला आ जाए और y उधर फंस जाए, तो उस, इसके लिए हमें, हमें इसको और इसको लेके x की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। Y बराबर क्या है, x upon x plus two, cross multiply करते हैं तो ये कितना हो गया, x y plus two y बराबर x। हम चाहते हैं कि x आ जाए तो इसको मैं इधर ले आता हूँ और इसको उधर भेज देता हूँ, तो क्या हो गया ये एक्स वाई माइनस एक्स बराबर ये उधर हो गया माइनस टू वाई। यहाँ से हम x कॉमन ले लेते हैं तो क्या हो गया, y माइनस वन बराबर minus two y. X in terms of y हमें चाहिए तो x निकाल लेते हैं यहाँ से, x बराबर क्या हो गया, ये उसके डिवाइड में चला जाएगा, minus two y upon y minus one. ठीक है, तो देखो x y की टर्म्स में आ गया ना। अब तीसरा काम क्या करते हैं, ये इन्वर्स निकालने की प्रोसेस है, हम यहाँ पे रिप्लेस कर देते हैं। कैसे रिप्लेस करते हैं, किस चीज़ को किससे रिप्लेस करते हैं, तो जो x होता है उसको तो हम f इनवर्स x से रिप्लेस कर देते हैं और जो y होता है उसको हम x से रिप्लेस कर देते हैं। F इनवर्स x की जगह कई बार बच्चे y लिख देते हैं, मतलब x को y से, y को x से, वो तरीका भी ठीक है, कन्फ्यूजन नहीं होता। X को y से और y को x से, तो जहाँ पे x लिखा हुआ वहाँ पे y लिख देंगे, जहाँ पे y लिखा हुआ वहाँ पे x लिख देंगे। तो y मतलब वही फंक्शन ही है अपना, तो f इनवर्स x बराबर y की जगह x minus two x upon x minus one. आप चाहो तो ये माइनस नीचे भेज दो तो ऐसा बन जाएगा two x upon one minus x. तो ये हमने इन्वर्स निकाल लिया। ठीक है, इस टाइप से हम इन्वर्स भी निकाल लेते हैं। तो यही प्रोसेस हम लगाएंगे ना, ये तरीका। और बाइजेक्टिविटी चेक करने के लिए वन वन चेक करने के लिए ये लगा देना, और ऑन टू चेक करने के लिए रेंज बराबर कोडोमेन लगा देना। हर क्वेश्चन में ये सेम प्रोसेस रखो, सारे क्वेश्चन आसानी से होते चले जाएंगे। अब हम देखते हैं अगला क्वेश्चन। दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन ये है, वैसा ही क्वेश्चन है। Consider f from R to R, देखो रियल नंबर से रियल नंबर में जा रहा है, given by f of x equal to four x plus three, ये फंक्शन हो गया। Show that f is invertible, पहले हमें ये शो करना है इन्वर्टिबल है, तो वही बाइजेक्टिव वगैरह शो करना है हमें। फिर find the inverse of f, तो हमें इसका फिर इन्वर्स भी बताना है। तो आते हैं इधर, क्वेश्चन लिख लिया मैंने। सबसे पहले हमें ये शो करना है, show that f is invertible. तो इन्वर्टिबल के लिए सबसे हमें इसको सबसे पहले इसको बाइजेक्टिव शो करना पड़ेगा। बाइजेक्टिव शो करने के लिए सबसे पहले इसको चलो वन वन शो कर लेते हैं, वन वन, बाद में हम इसको ऑन टू भी शो कर देंगे। वन वन कैसे प्रूव करते हैं, तो वन वन की कंडीशन ये है, हम इसको क्या मान लेंगे, let f of x one बराबर एफ ऑफ एक्स टू मान लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर ये मान के हमें एक्स वन बराबर x two, only x one बराबर एक्स टू प्रूव करना है। तो आगे करते हैं इसको, एफ ऑफ एक्स वन क्या होगा, एफ ऑफ एक्स है फोर एक्स प्लस थ्री, तो f of x one four x one plus three, f of x two four x two plus three, फिर थ्री से थ्री कट जाएगा, फोर एक्स वन है फोर एक्स टू के बराबर चार से चार कट जाएगा, क्या मिला, एक्स वन बराबर एक्स टू मिल गया। यही मिला ओनली, और कुछ भी नहीं मिला। मतलब जैसे और कुछ नहीं मिलने का मतलब क्या है, जैसे ऐसा तो नहीं मिला ना एक्स वन बराबर एक्स टू प्लस चार या एक्स वन बराबर माइनस एक्स टू, ऐसा कुछ नहीं ना, एक्स वन बराबर एक्स टू होना चाहिए, ठीक है, एग्जैक्टली दोनों सेम होने चाहिए। तो ऐसा हो गया, तो ये क्या हो गया, वन वन प्रूव हो गया। उसके बाद में ऑन टू पर आते हैं। ऑन टू के लिए हमें क्या प्रूव करना, हमें ये प्रूव करना है कि रेंज बराबर क्या हो जाए, कोडोमेन, रेंज बराबर कोडोमेन हो जाए। तो कोडोमेन कहाँ से मिलेगा, कोडोमेन हमेशा हमें, जैसे ये एफ कैसे डिफाइंड है are to are, तो ये जो दूसरा वाला सेट है ना आर, ये कोडोमेन होता है। तो कोडोमेन क्या हो गया, कैपिटल आर हो गया। अब हमें रेंज तो निकालना पड़ेगा। रेंज मतलब जो एक्चुअल में जो आउटपुट होती है ना, आउटपुट, तो एक्चुअल में जो आउटपुट होती है वो कहाँ से कहाँ तक वेरी करेगी वो हमें बताना पड़ेगा। तो देखो आते हैं एक्चुअल में आउटपुट मतलब जैसे x है ना, x, तो x तो है इनपुट है ना, x की वैल्यू तो है इनपुट, तो आंसर क्या निकलेगा, एफ ऑफ एक्स, ये है अपने आउटपुट। मतलब हमें एफ ऑफ एक्स कहाँ से कहाँ तक वेरी करेगा ये हमें बताना है। खैर एक बार ये देख लेते हैं कि यार ये तो कोडोमेन है, लेकिन ये क्या है, ये ये है ना, ये इधर पहला वाला आर, ये क्या है, ये डोमेन है, ये कोडोमेन, और ये पहला वाला क्या होता है, डोमेन होता है। डोमेन मतलब इनपुट कहाँ से आएगा, इनपुट मतलब एक्स कहाँ से आएगा, तो एक्स बिलोंग्स टू क्या है, आर, डोमेन आर है तो एक्स बिलोंग्स टू इसमें बिलोंग करेगा हाँ एक्स, तो एक्स बिलोंग्स टू आर हो गया, एक्स बिलोंग्स टू आर है, देयरफॉर अब ये बताओ, हम चाहते हैं एफ ऑफ एक्स पे कमेंट करना, हम चाहते हैं कि हम एफ ऑफ एक्स पे कमेंट करें, है ना, आउटपुट पे। तो एफ ऑफ एक्स क्या है, four x plus three, four x plus three का ये जो एक्स है वो आर में बिलोंग कर रहा है रियल नंबर्स में, तो फोर एक्स प्लस थ्री ये भी किस में बिलोंग करेगा, रियल नंबर्स में बिलोंग करेगा। कोई सी भी दुनिया में आर मतलब रियल नंबर सारे, किस कोई भी नंबर उठाओ वो उसको फिर चार से मल्टीप्लाई करो और फिर तीन जोड़ दो, तो फिर से हमें दुनिया भर के सारे नंबर मिल सकते हैं। जैसे जीरो डालूंगा तो तीन मिल जाएगा, वन डालूंगा तो सेवन मिल जाएगा, फिर पॉइंट वन या फिर वन बाई फोर डालूंगा तो मुझे मतलब सारी चीज़ें मिल जाएगी, कोई टेंशन नहीं है। तो फोर एक्स प्लस थ्री ये भी क्या होगा, आर में बिलोंग करेगा। फोर एक्स प्लस थ्री मतलब क्या है, f of x, f of x belongs to R. F of x मतलब क्या है, आउटपुट, और आउट, आउटपुट का मतलब क्या है, रेंज। तो ये आउटपुट है मतलब ये रेंज है, तो रेंज क्या आ गया अपना, आर आ गया। आर मतलब सारे रियल नंबर्स, तो रेंज बराबर क्या आ गया, आर आ गया, ठीक है। तो रेंज भी क्या हो गया, आर, ठीक है, और कोडोमेन भी क्या हो गया, आर हो गया। तो रेंज बराबर आर बराबर कोडोमेन, ठीक है। तो ये क्या हो गया, बराबर हो गया, तो क्या हो गया, ऑन टू हो जाएगा इस बार। तो वन वन प्रूव कर दिया था पहले और अब ऑन टू प्रूव कर दिया, तो ये बाइजेक्टिव हो गया। बाइजेक्टिव हो गया तो अपना जो फंक्शन है वो फंक्शन क्या होगा, देयरफॉर एफ इज इन्वर्टिबल, ठीक है, एफ इज इन्वर्टिबल। कुछ कई बार कुछ एक, एक कंडीशन और लगाते हैं, वो बताता हूँ वो कब लगाते हैं। पहले इसका इन्वर्स निकालते हैं। देखो इन्वर्स कैसे निकालते हैं, इन्वर्स निकालने की प्रोसेस अभी मैंने लिखी थी। पहले एफ ऑफ एक्स को वाई मानो आप, ठीक है। तो एफ ऑफ एक्स है क्या चीज़, फोर एक्स प्लस थ्री, इसको मैंने क्या बोल दिया, वाई बोल दिया। पहला काम हो गया अपना। फिर दूसरा काम क्या है, x in terms of y ये निकालो। अभी y in terms of x है, हम चाहते हैं एक्स अकेला है इन टर्म्स ऑफ वाई, तो हमें इसको सोल्व करना पड़ेगा। तो ये जो फोर एक्स प्लस थ्री का प्लस थ्री ना, उसको उधर भेज दूंगा, तो फोर एक्स बराबर वाई माइनस थ्री, फोर को उधर भेज दूंगा तो एक्स बराबर वाई माइनस तीन बटे चार हो जाएगा। अब इसके बाद में हम क्या कर देते हैं, रिप्लेस कर देंगे। कैसे, एक्स को तो मैं कर दूंगा वाई से, वाई से बोले तो एफ इनवर्स एक्स से, और जो वाई है उसको मैं कर दूंगा एक्स से। तो क्या बन जाएगा ये, एक्स की जगह आ जाएगा एफ इनवर्स एक्स, फिर वाई, वाई की जगह आ जाएगा एक्स, तो यहाँ पे है ना वाई, इसकी जगह एक्स आ जाएगा, तो एक्स माइनस तीन बटे चार, ये एफ इनवर्स हमने ले आए, ठीक है। इसको कई बार क्या करते हैं कुछ बच्चे इसको जी मान लेते हैं और एक ये कंडीशन भी प्रूव कर देते हैं, g of f of x बराबर एक्स बराबर f of g of x. मतलब यहाँ पे जो जी है ना, जी जी कुछ नहीं है, वो एफ इनवर्स ही है। क्या है, एफ इनवर्स। तो ऐसा भी कर देते हैं, तो ये भी एक इन, मतलब इनवर्स एग्जिस्ट करता है, उसकी कंडीशन होती है। ये मतलब बहुत बेसिक कंडीशन है, ये भी हम लगाते हैं, लेकिन आप अगर ऐसे भी करोगे तब भी चल जाएगा। अब हम देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट। देखो दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट अगला नीचे नीचे ये है, consider f from R plus to four to infinite given by f of x equal to x square plus four, show that f is invertible with the inverse f inverse of f given by f inverse y equal to root y minus four, where R plus is the set of all non-negative real numbers तो पहले इस आर प्लस का झंझट ख़त्म करते हैं, बाद में आगे की चीज़ें देखेंगे। तो यहाँ पे जो आर प्लस है वो क्या है, set of all non negative. Non, देखो दुनिया में तीन टाइप के नंबर होते हैं अगर हम सिंपल साइन के अकॉर्डिंग चले तो। आ, कुछ नंबर तो होते हैं पॉजिटिव, कुछ नंबर होते हैं नेगेटिव, और एक नंबर होता है जीरो जिसका कोई साइन नहीं होता, ना प्लस ना माइनस। तो यहाँ पर क्या बोला है, all non negative. Non negative मतलब नेगेटिव नहीं होगा, नेगेटिव नहीं होगा तो बाकी कुछ भी हो सकता है, फिर तो जीरो हो जाएगा और मतलब प्लस का हो जाएगा। तो फिर ये जो आर प्लस है, आर प्लस क्या है, जीरो से आगे के, मतलब जीरो और पॉजिटिव वाले, तो क्या हो जाएगा जीरो से लेके इन्फानाइट तक, मतलब ऐसे जीरो टू इन्फानाइट। जीरो ले सकते हैं तो जीरो को ऐसे डार्क बना दूंगा, मतलब इंक्लूड कर लूँगा। इंक्लूड करने का मतलब जीरो पर स्क्वायर ब्रैकेट लगा दूंगा, और इन्फानाइट को तो हम कभी लेते ही नहीं है तो स्मॉल ब्रैकेट लग जाएगा। तो ये है आर प्लस का मतलब जीरो या उससे ज़्यादा, ठीक है। तो आर प्लस समझ गए। तो यहाँ पर देखो डोमेन क्या है, पहले लिस्ट बना लेते हैं। डोमेन क्या है, आर प्लस है ना, ये डोमेन है। तो आर प्लस का मतलब अभी हमने देख लिया क्या, जीरो से इन्फानाइट। अच्छा ये फोर टू इन्फानाइट ये क्या है, ये कोडोमेन है, ये डोमेन होता है, ये कोडोमेन होता है। इस एरो के लेफ्ट और राइट की चीज़ें बता रहा हूँ। तो कोडोमेन क्या हो गया, फोर टू इन्फानाइट हो गया, ठीक है। हाँ, अब आते हैं अपनी अपने काम पर आते हैं। अब एफ ऑफ एक्स दे रखा है x square plus four, show that f is invertible. पहले ये शो करना है कि एफ क्या है, इन्वर्टिबल है। तो इन्वर्टिबल के लिए हमें सबसे पहले इसको बाइजेक्टिव शो करना पड़ेगा। बाइजेक्टिव मतलब क्या, एक तो वन वन शो करना पड़ेगा और फिर इसको हमें ऑन टू भी शो करना पड़ेगा। तो ये वाला जो क्वेश्चन है ना, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर आठ और नौ दोनों एक ही टाइप से समझाऊंगा और वही है तरीका। क्वेश्चन नंबर छः सात आठ नौ जितने भी इन्वर्स के क्वेश्चन होते हैं ना, मैं इसी तरीके से समझाता हूँ। देखो वन वन कैसे समझेंगे, वन वन में ऐसे करेंगे कि वही कंसेप्ट सबसे पहले let f of x one बराबर एफ ऑफ एक्स टू, ये मान लो, ठीक है। और इसके बाद हम प्रूव क्या करेंगे, एक्स वन बराबर x two only, only x one बराबर एक्स टू ही आना चाहिए। यहाँ पे लिख देता हूँ क्योंकि उसकी अब ज़रूरत है। हम एक्स वन बराबर एक्स टू ओनली यही प्रूव करेंगे, इसके अलावा और कुछ नहीं आना चाहिए। तब मान लेंगे कि अपना जो फंक्शन है वो क्या हो जाएगा, वन वन हो जाएगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। Let f of x one बराबर f of x two. F of x one क्या है, एफ ऑफ एक्स है एक्स स्क्वायर प्लस चार, तो एफ ऑफ एक्स वन क्या हो जाएगा, X one square plus four और ये हो जाएगा x two square plus four. चार से चार तो कट जाएगा। देखो यहाँ पर क्या आएगा, x one square equal to x two square आया। अब हम स्क्वायर हटाते हैं तो क्या आ जाएगा, एक्स वन बराबर प्लस माइनस एक्स टू। मैं यहाँ पर एक आपको एडवाइस देना चाहता हूँ, जब कभी भी मतलब नाइन्थ के बच्चे से मैं ये बोलने लग जाता हूँ, नाइन्थ का जो भी स्टूडेंट हो, नाइन्थ टेंथ इलेवन ट्वेल्थ, सबको मैं बोलता हूँ कि अब छोटे बच्चे तो रहे नहीं। अब क्या होता है कि जैसे आप क्वाड्रेटिक सोल्व कर रहे हो, ऐसे स्क्वायर आ गया, अब स्क्वायर हटा रहे हो ना, तो यार प्लस माइनस लगाया करो, ठीक है। स्क्वायर जब भी आप हटाते हो दोनों तरफ तो आप प्लस माइनस लगाया करो। अगर आप प्लस ही लगा रहे हो तो आप गलती कर रहे हो। छोटी क्लास के जो बच्चे होते हैं सेवन्थ एट्थ के, तब चल जाता है, तब वहाँ पे हम दो दो केस लेके नहीं बताते। लेकिन नाइन्थ क्लास से क्वाड्रेटिक सीख लेते हैं तो फिर दो आंसर बताने में क्या दिक्कत है, दो बताओ। अगर आपको कोई केस बताने से डर लग रहा है तो फिर वो डिस्कस करो ना, वो आपको पूरा कंसेप्ट समझ में आना चाहिए कि हम प्लस वाला क्यों क्यों ले रहे हैं, माइनस वाला क्यों नहीं ले रहे, उसका लॉजिक भी पता होना चाहिए। तो हमें एक्स वन बराबर प्लस माइनस एक्स टू दोनों लेके चलना पड़ेगा। अब मैंने तो क्या बोला था कि ओनली एक्स वन बराबर एक्स टू ही आना चाहिए, मतलब प्लस वाला ही आना चाहिए, लेकिन यहाँ तो दोनों आ रहे हैं, तो अब डिस्कस करना पड़ेगा ये क्या प्रॉब्लम है। तो देखो इससे दो केस बन गए, एक तो एक्स वन बराबर एक्स टू प्लस वाला और एक एक्स वन बराबर माइनस एक्स टू माइनस वाला, ठीक है। अब इसमें से ये केस तो हम रख लेंगे और ये वाला केस खारिज कर देंगे। क्यों ये वाला क्यों रखेंगे, ये वाला खारिज क्यों कर देंगे? देखो दोस्तों वापस आते हैं हम यहाँ पर, यहाँ पे डोमेन क्या बोला है, आर प्लस, आर प्लस बोले तो जीरो से इन्फिनाइट। अच्छा डोमेन मतलब जिसमें कौन बिलोंग करे, एक्स बिलोंग करे, इनपुट एक्स, ठीक है। तो ये है डोमेन का मतलब एक्स। तो क्या है, एक्स जीरो से इन्फिनाइट में बिलोंग करेगा। अब हमने जो यहाँ पे माने ना ये एक्स वन और एक्स टू, ये एक्स वन और एक्स टू ये भी यहीं से निकले हैं, है ना। एक्स वन भी यहीं से आया और एक्स टू भी यहीं से आया, यहीं से हम निकालते हैं जो भी निकालते हैं। तो ऐसे समझो ये वाला केस कैंसिल क्यों हो गया, देखो भाई यहाँ पर हमने क्या माना, एक्स टू को पॉजिटिव माना है ना, एक्स टू क्या है, एक्स टू क्या है अपना पॉजिटिव, आर प्लस में बिलोंग कर रहा है। तो अगर आप कोई पॉजिटिव नंबर यहाँ पे रखोगे फिर उसको माइनस से मल्टीप्लाई करोगे तो उस हिसाब से तो एक्स वन जो है वो तो नेगेटिव आ जाना चाहिए, लेकिन एक्स वन एक्स टू तो डोमेन में बिलोंग करेंगे, डोमेन क्या है पॉजिटिव, मतलब नॉन नेगेटिव नंबर्स की। तो ये चीज़ क्या हो गई, ये कॉन्ट्राडिक्शन हो गया, ठीक है। ये क्या हो गया, कॉन्ट्राडिक्शन। जो गिवन इन्फॉर्मेशन है ना उसको ये गलत साबित कर रही है। तो हम ये वाला केस जो है वो नेग्लेक्ट मतलब इग्नोर कर देंगे, डिलीट कर देंगे। एक्स वन बराबर माइनस एक्स टू हो ही नहीं सकता। दो पॉजिटिव नंबर आपस में बराबर हो सकते हैं, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव नंबर बराबर नहीं हो सकते। ये पॉजिटिव नेगेटिव कहाँ से आया, यहाँ से, क्वेश्चन में दे रखा था देखो आर प्लस, तो इसने आके ये चीज़ हमें ये वन वन इसको मैनी वन होने से बचा लिया। तो यही आएगा, पॉजिटिव पॉजिटिव बराबर है, तो इस वजह से क्या हो गया वन वन।
ठीक है, ये क्या हो गया, वन वन हो गया। तो अपना ये बाइजेक्टिव वन वन अपना प्रूव हो गया, ओनली यही आया, ये भी आया था लेकिन इसको हमने खारिज कर दिया, ये बच गया। अब आते हैं हम ऑन टू पर, ये भी इंटरेस्टिंग है। देखो ऑन टू कैसे निकालेंगे। ऑन टू के लिए मैंने बोला है कि कंडीशन क्या होती है, रेंज इक्वल टू कोडोमेन। आप बस ये प्रूव कर दो तो आपका ऑन टू प्रूव हो जाएगा। कोडोमेन कहाँ से मिलती है, मैंने बोला कोडोमेन ये है चार से इन्फानाइट, तो ये क्या है फोर टू इन्फानाइट। अब कोडोमेन इसमें अच्छे से निकालना सीख लेना, ये सॉरी रेंज निकालना सीख लेना, क्योंकि अगले क्वेश्चन में भी ऐसा ही कंसेप्ट मैं लगा के बताऊंगा और बहुत आसान कंसेप्ट है ये। रेंज हमें खुद से निकालना पड़ता है। रेंज मतलब किसकी वैल्यू, एफ ऑफ एक्स की वैल्यू, ठीक है, एफ ऑफ एक्स की वैल्यू हमें एफ ऑफ एक्स पे कमेंट करना पड़ेगा। तो वापस आते हैं, एफ ऑफ एक्स को लिख तो लेता हूँ मैं एक बार, क्या है एफ ऑफ एक्स का मतलब क्या है, एक्स स्क्वायर प्लस चार। देखो दोस्तों क्वेश्चन में क्या बोला है, जो एफ ऑफ एक्स है वो क्या है, एक्स स्क्वायर प्लस फोर। हमें एफ ऑफ एक्स पे कमेंट करना है कि ये कहाँ से कहाँ तक वेरी करेगा। ये दो चीज़ों से मिलके बना है, एक तो एक्स स्क्वायर और एक फोर, इन दोनों को जोड़ने से मिलके बना है। फोर तो फिक्स है, वेरिएबल कौन है, एक्स स्क्वायर। तो थोड़ा एक्स स्क्वायर को समझते हैं। अच्छा एक्स स्क्वायर किससे मिलके बना है, एक्स से मिलके बना है, है ना। तो एकदम बेसिक चीज़ हमने पकड़ ली, एक्स से चालू करके हम एक्स स्क्वायर प्लस फोर बना लेंगे। तो एक्स कहाँ बिलोंग कर रहा है, देखो ये रहा एक्स, एक्स मतलब डोमेन, चूँकि x belongs to zero to infinite, ठीक है, x belongs to zero to infinite, यहाँ से आर प्लस की वजह से। हाँ, तो अब ये बताओ ये जो एक्स स्क्वायर है ये किस में बिलोंग करेगा। देखो एक्स की वैल्यू है जीरो एक दो तीन चार पाँच छः से इन्फानाइट तक। हमें इनका स्क्वायर करना है तो जीरो का स्क्वायर जीरो हो जाएगा, एक का स्क्वायर एक, दो का स्क्वायर चार, फिर नौ, फिर सोलह, पच्चीस, ऐसे करते करते चलता रहेगा। तो जीरो से इन्फानाइट के जो नंबर्स है अगर मैं इनका स्क्वायर करूँगा तो इनका स्क्वायर भी मुझे जीरो से इन्फानाइट ही मिलेगा, कोई डाउट नहीं है, है ना, सिंपल सी बात। खैर, लेकिन अभी भी ये अपना एक्स स्क्वायर प्लस चार नहीं बना, अब प्लस चार करने की ज़रूरत है। तो मैं क्या करूँगा, एक्स स्क्वायर में चार जोड़ दूंगा तो क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर प्लस चार हो जाएगा। लेकिन वास्तव में एक्स स्क्वायर तो जीरो से इन्फानाइट में बिलोंग कर रहा था, मैंने अब चार जोड़ दिया। एक्स स्क्वायर की मिनिमम वैल्यू क्या थी, जीरो, लेकिन अब एक्स स्क्वायर प्लस चार इसकी मिनिमम वैल्यू क्या हो जाएगी, एक्स स्क्वायर की मिनिमम वैल्यू थी जीरो, उसमें चार जुड़ जाएगा क्योंकि चार तो कांस्टेंट है, ये तो फिक्स है, इसकी ना तो मिनिमम होती है ना मैक्सिमम होती है, फोर इज़ फोर फिक्स, तो जीरो प्लस चार हो जाएगा, तो ये क्या बन जाएगा, चार। कुल मिला के ऐसे है, अगर आप यहाँ पे प्लस चार करते हो ना तो इसमें भी चार जोड़ देना और इसमें भी चार जोड़ देना, तो x square plus four belongs to four plus zero बोले तो four comma infinite plus four, इसमें भी चार जोड़ेंगे, लेकिन इन्फानाइट तो इतना बड़ा नंबर होता है उसमें चार जोड़ो, मतलब ऐसा है कि एक समुद्र है, मतलब बहुत बड़ा समुद्र है, उसमें आप एक पानी की छोटी सी बूंद डाल दो, उससे कोई फ़र्क पड़ेगा नहीं पड़ेगा। तो क्या हो जाएगा, ये इन्फानाइट का इन्फानाइट ही रहेगा। तो एक्स स्क्वायर प्लस फोर कहाँ से कहाँ बिलोंग किया, फोर टू इन्फानाइट। अच्छा, एक्स स्क्वायर प्लस फोर मतलब क्या, एफ ऑफ एक्स। तो अब इसकी जगह मैं एफ ऑफ एक्स चिपका देता हूँ, f of x belongs to four to infinite. और एफ ऑफ एक्स का मतलब क्या, आउटपुट, आउटपुट चार से इन्फानाइट है, तो ये क्या होगी, रेंज होगी। तो रेंज बराबर क्या है, चार से इन्फानाइट है, आ गया। अच्छा, ये जो चार से इन्फानाइट है ये अपनी कोडोमेन भी तो थी, क्वेश्चन में स्टार्टिंग में लिखा था, देखो फोर टू इन्फानाइट, ये क्या है अपनी कोडोमेन। तो हमने क्या प्रूव कर दिया, range equal to codomain prove कर दिया। और जैसे हम ये चीज़ प्रूव कर देते हैं तो अपना ऑन टू हो जाता है। तो ये क्या हो गया, this is onto, onto हो गया। अब अपना काम काफ़ी आसान हो गया, अब बाइजेक्टिव हो गया, बाइजेक्टिव हो गया तो ये इन्वर्टिबल हो गया, ये हमने शो कर दिया दैट एफ इज़ इन्वर्टिबल. अब हम आगे बढ़ते हैं, तो अब इसमें बोला कि आ, ये भी बताना है कि विद एफ इनवर्स वाई बराबर दिस दिस दिस, तो ये एफ इनवर्स भी हमें निकाल के शो करना पड़ेगा। चलो काम पे लगते हैं। एफ एफ इनवर्स की प्रोसेस क्या होती है, सबसे पहले जो एफ ऑफ एक्स होता है ना उसको हम वाई मान लेते हैं। एफ ऑफ एक्स मतलब क्या है क्वेश्चन में, एफ ऑफ एक्स मतलब एक्स स्क्वायर प्लस चार। अब एक्स को जैसे हमने अभी क्वेश्चन कौन सा पहला जो क्वेश्चन था ना, क्वेश्चन नंबर सिक्स में मैंने तीन स्टेप बन, बनाई थी। सबसे पहले एफ ऑफ एक्स को वाई मानो, मान लिया, एक्स को वाई की टर्म्स में लिखो, तो अभी वाई है एक्स की टर्म्स में, हम चाहते हैं ये एक्स निकालें, तो क्या करो, देखो वाई बराबर एक्स स्क्वायर प्लस चार, अब हम चाहते हैं एक्स आए तो ये चार को इधर भेज दो, वाई माइनस फोर बराबर एक्स स्क्वायर। अब एक्स निकालना चाहते हैं तो जो एक्स स्क्वायर है ना, एक्स का स्क्वायर, स्क्वायर को इधर भेज दो तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा, plus minus under root of y minus चार, ठीक है। अब देखो एक्स में मामला फंस गया, प्लस का ले या माइनस का लें, जो हमें प्रूव करना है उसमें तो प्लस का रूट वाई माइनस फोर है, लेकिन अपने दोनों आ रहा है, प्लस का भी आ रहा है माइनस का भी आ रहा है। तो क्या करेंगे, फिर से हम डोमेन के पास जाएंगे। एक्स का कोई भी लफड़ा हो डोमेन के पास चले जाओ, वाई का कोई भी लफड़ा हो आप रेंज के पास चले जाओ। तो एक्स का लफड़ा है डोमेन, डोमेन संभालेगा, डोमेन क्या है आर प्लस, मतलब पॉजिटिव, मतलब जीरो और जीरो से इन्फानाइट, नॉन नेगेटिव है। तो अगर मैं माइनस का ले लूँगा, अगर मैं माइनस का नंबर ले लूँगा तो, तो फिर नेगेटिव हो जाएगा, है ना। अब तो मैं यहाँ पे क्या बोलूँगा, चूँकि x belongs to R plus non negative है तो मेरे को यहाँ पे प्लस का ही चूज करना पड़ेगा, देयरफॉर एक्स बराबर रूट ऑफ वाई माइनस चार, ठीक है। प्लस माइनस का डिसाइड करने के बाद में अगली स्टेप लगाना। अगली स्टेप क्या है, replace x by f inverse x, replace y by x. तो ये जो एक्स है ना, ये वाला एक्स, इसको तो एफ इनवर्स से रिप्लेस कर दो। आफ्टर रिप्लेसमेंट, रिप्लेसमेंट लगा रहा हूँ, एक्स की जगह क्या आ जाएगा, एफ इनवर्स एक्स बराबर वाई की जगह क्या आ जाएगा, एक्स आ जाएगा। तो यहाँ पर आ जाएगा रूट ऑफ एक्स माइनस चार।
तो ये हमने बता दिया कि एफ इनवर्स वाई बराबर रूट वाई माइनस चार है, यहाँ पे एफ इनवर्स एक्स बराबर रूट एक्स माइनस चार आ गया। देखो ये कोई बड़ा इशू नहीं है, यहाँ पे एक्स में है क्वेश्चन में आ, क्या बोलते हैं वाई में है। एक चीज़ बताओ, एफ इनवर्स एक्स है रूट एक्स माइनस फोर, मैं बोलूँ चलो एफ इनवर्स हंड्रेड बताओ क्या होगा, तो आप क्या करोगे, सिंपल सा एक्स की जगह हंड्रेड डाल दोगे, हंड्रेड माइनस चार का अंडर रूट है ना। अब इसमें क्या दिक्कत आ गई यार, एक्स की जगह वाई डाल दो तो एफ इनवर्स वाई बराबर रूट वाई माइनस चार, क्या प्रॉब्लम है, कुछ भी नहीं है, सिंपल है। एफ इनवर्स वाई क्या हो गया, प्लस का रूट वाई माइनस फोर, तो ये चीज़ भी हमने प्रूव कर दी। तो ऐसे ही इसी अप्रोच के साथ हम अगला क्वेश्चन डील करते हैं। देखो दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन, इसमें ये बोला है consider f from R plus to minus five to infinite given by f of x equal to nine x square plus six x minus five. फिर आगे क्या बोला है, show that f is invertible with f inverse y बराबर root y plus six minus one divide by three. तो हमें ये शो करना है कि एफ इन्वर्टिबल है, मतलब बाइजेक्टिव होगा, और साथ ही साथ उसका क्या बोलते हैं कि इनवर्स ही ये सब भी है। तो देखो दोस्तों क्वेश्चन की शक्ल देख के टेंशन नहीं लेना, ठीक है। अभी मैं बताता हूँ, बहुत आसान है। आ, कुछ नई चीज़ भी मतलब आप अप्रोच भी बताऊँगा कि जब किस टाइप के क्वेश्चन आए, इस टाइप का क्वेश्चन आए तो आपको क्या लगाना चाहिए, और काफ़ी जनरलाइज अप्रोच बताऊंगा आपको। देखो सबसे पहले हम कुछ काम काम की चीज़ें अलग अलग कर लेते हैं। डोमेन, ये है डोमेन, तो डोमेन लिख लेता हूँ मैं सबसे पहले। डोमेन क्या है, आर प्लस। अभी हमने देखा आर प्लस का मतलब क्या था पिछले क्वेश्चन में, नॉन नेगेटिव रियल नंबर्स। तो नॉन नेगेटिव मतलब नेगेटिव नहीं है, तो जो लोग नेगेटिव नहीं है वो है जीरो, और है पॉजिटिव नंबर्स तो जीरो टू इन्फानाइट, ये हो गया आर प्लस। अच्छा ये जो दूसरा इंटरवल है ये है कोडोमेन का, जो दूसरा सेट होता है वो कोडोमेन का होता है। तो कोडोमेन क्या हो गया, माइनस फाइव से इन्फानाइट हो गया, ऐसे हो गया। एफ ऑफ एक्स ये दे ही रखा है। डोमेन मतलब जीरो टू इन्फानाइट, डोमेन मतलब एक्स की वैल्यूज, जब भी एक्स का कोई लफड़ा होगा ना तो हम इसको याद करेंगे कि एक्स कहाँ से कहाँ बिलोंग कर रहे हैं, उठाओ चलो आंसर बताओ। अच्छा अब आते हैं हम एफ ऑफ एक्स पर। यहाँ पे देखो सबसे पहले इसको अगर हमें इन्वर्टिबल शो करना है तो हमें इसको बाइजेक्टिव तो शो करना ही पड़ेगा, मतलब इन्वर्टिबल के लिए सबसे पहले हमें इसको बाइजेक्टिव शो करना पड़ेगा। अब बाइजेक्टिव के लिए क्या लगाया जाए, बाइजेक्टिव मतलब पहले तो हमें इसको वन वन शो करना पड़ेगा, और फिर दूसरी बात इसको हमें ऑन टू शो करना पड़ेगा। वन वन के लिए हमें ये मानना पड़ेगा let f of x one equal to f of x two, इसके बाद हमें एक्स वन बराबर एक्स टू ओनली ये चीज़ हमें शो करनी पड़ेगी। तो काम पे लगते हैं, इस बार देखो और ज़्यादा मज़ा आएगा क्योंकि ये और ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होने वाला है। <clears throat> तरीका ये लगाएंगे, तरीके से डेविएट मत हो, तरीका एकदम मतलब मस्त तरीका है ये। एफ ऑफ एक्स वन बराबर एफ ऑफ एक्स टू, देखो भाई, एफ ऑफ एक्स का मतलब है nine x square plus six x minus five, तो यहाँ पे आ जाएगा nine x one square plus six x one minus five बराबर एफ ऑफ एक्स टू की जगह आ जाएगा nine x two square minus sorry plus six x two minus five. समझ गए? ये जो मानते हैं ये मैंने यहाँ पे नीचे लगा दिया, ये पूरा, ये तो हमें प्रूव करना है, तो अभी इसको सोल्व करते हैं। देखो दोस्तों, स्क्वायर वाली चीज़ों को आपस में पास में ले आओ और जो बिना स्क्वायर की चीज़ें उनको पास में ले आओ, और ये जो फाइव है ये तो कट ही जाएगा, समझ गए? तो हमें इनको एक जगह लाना पड़ेगा, एक जगह मतलब आर एच एस को एल एच एस में ले आओ। तो नाइन एक्स वन स्क्वायर में से नाइन एक्स टू स्क्वायर को माइनस करेंगे तो नाइन तो कॉमन आ जाएगा, क्या बचेगा x one square minus x two square, simple. अच्छा, six x one minus six x two, तो सिक्स कॉमन आ जाएगा, x one minus x two बराबर जीरो बच गया आर एच एस में। अब क्या करें, अब इसको फैक्टराइज करते हैं। ये देखो थ्री कॉमन लेना चाहो चलो थ्री कॉमन ले लो। अच्छा यार, ये जो है ना एक्स वन, ये क्या, ये जो नंबर लिखा हुआ है इसको थोड़ा रफ में बता देता हूँ। X one square minus x two square, ये क्या होता है आपको याद है वो formula a square minus b square वाला, a plus b a minus b, वैसे ही कर दो इसका, x one minus x two minus में और एक बार प्लस में, x one plus x two, ठीक है। तो ये जो नंबर है ना ये और ये, इन दोनों में थ्री तो कॉमन आ ही रहा है, साथ में x one minus x two है ना, ये भी कॉमन ले लो, क्योंकि इसमें तो है ही x one minus x two, इसके अंदर भी है। कैसे, ये रहा x one minus x two common उठा लो, ये बच जाएगा x one plus x two पहले वाले की जगह। तो एक तो मैं थ्री कॉमन ले लेता हूँ और दूसरा x one minus x two भी कॉमन ले लेता हूँ, क्या बचेगा, नौ में से तीन कॉमन लिया तो तीन बच जाएगा, एक्स वन स्क्वायर वाले में से माइनस वाला कॉमन लेंगे तो प्लस वाला बच जाएगा, x one plus x two plus यहाँ से तीन कॉमन लिया तो दो बच जाएगा, ये तो कॉमन हमने पूरा ले लिया तो बस दो ही बचा रहेगा, बराबर जीरो। तो इस तीन का तो कोई मतलब नहीं है, तीन को तो हटा दो, ये दो नंबर है, ये मल्टीप्लाई बाय ये बराबर जीरो है, तो या तो ये जीरो होगा या फिर ये नंबर जीरो होगा, ठीक है। हम चाहते थे कि ओनली एक्स वन बराबर एक्स टू, मतलब ओनली यही आए। देखो x one minus x two बराबर जीरो होगा तो एक्स वन बराबर एक्स टू हो जाएगा ना, लेकिन साथ में ये भी आ गया, ये लफड़ा हो गया। लेकिन लफड़ा ख़त्म करने के लिए ये एक्स वाला जो भी लफड़ा होता है ना वो डोमेन से क्लियर किया जाएगा, है ना। एक्स पॉजिटिव है, नॉन नेगेटिव नहीं है, मतलब नॉन नेगेटिव है, पॉजिटिव और जीरो वो लोग हैं। खैर, तो यहाँ से दो केस बन गए, एक केस तो ये एक्स वन बराबर क्या हो गया, एक्स टू हो गया। दूसरा केस ये है, इसको डील करते हैं, तो इसको मैं लिख लेता हूँ, क्या आ गया three x one plus x two plus two बराबर जीरो। कई बार लोग ये ये केस बताते ही नहीं है, क्योंकि फिर उन, उनको एक्सप्लेन करना पड़ता है कि ये भाई ये इसको क्यों नहीं ले सकते, इसको भी तो ले सकते हैं ना। अगर हम दोनों लेंगे तो फिर तो वन वन नहीं होगा, मैनी वन हो जाएगा। लेकिन ये तो चलेगा, ये खारिज हो जाएगा। क्यों? वो कारण वो कारण ज़रूरी है, वो रीज़न ज़रूरी है। तो देखो कैसे, यहाँ पर एक काम करो ना यार, इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं। ये ब्रैकेट खोलता हूँ तो क्या बन गया, three x one plus three x two plus दो बराबर जीरो। तो इस इन इन दोनों को उधर भेज देता हूँ ना, इन दोनों को एक काम करता हूँ उधर भेज देता हूँ, तो क्या आ गया, थ्री एक्स वन बराबर minus three x two minus two हो गया। चलो एक्स वन निकाल लो, मतलब कुछ भी निकाल लो, एक एक एक्स आप साइड में बना लो, तो एक्स वन बराबर क्या हो गया, minus three x two minus two बटे तीन। अब एक बार यार खुद ही सोचो, जो अपना एक्स है ना, एक्स, एक्स मतलब ये एक्स, वो क्या है, आर प्लस में बिलोंग करेगा, डोमेन आर प्लस है ना, जीरो टू इन्फिनाइट। तो अपना एक्स जो है वो आर प्लस में बिलोंग करेगा, एक्स मतलब जो भी एक्स की वैल्यूज है, एक्स वन एक्स टू में उसी में बिलोंग करेंगे। X one belongs to R plus, x two भी बिलोंग्स टू आर प्लस. ये तो क्वेश्चन में दे रखा है, तो मतलब ये तो लोहे की लकीर है, इसको तो कोई बदल ही नहीं सकता, ठीक है। दिस इज़ गिवन, डोमेन के तौर पे दे रखा है। यहाँ पर देखो क्या हुआ, अच्छा एक एक चीज़ सोचो, ये जो एक्स टू ना, एक्स टू मान लो कि एक्स टू क्या है, जो दे रखा है वैसे ही मान लो आर प्लस है, मतलब ये समझो कि ये पॉजिटिव नंबर है। अब पॉजिटिव नंबर इंटू माइनस तो negative, negative number minus two तो और ज़्यादा negative, negative number divide by three तो क्या हुआ, तब भी नेगेटिव। तो इस हिसाब से तो अगर आप एक्स टू को पॉजिटिव मानोगे तो एक्स वन क्या आ जाएगा, माइनस इंटू समथिंग जो भी हो, एक्स वन क्या आ जाएगा, माइनस आ जाएगा, है ना। तो ये तो ये हो रहा है एक्स टू पॉजिटिव तो एक्स वन नेगेटिव, इसके अकॉर्डिंग, जबकि आना क्या चाहिए था, सब के सब पॉजिटिव, मतलब नॉन नेगेटिव, ठीक है। तो ये जो केस है ना, ये केस कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है चीज़ों को, मतलब काट रहा है, जो दे रखा था उसी चीज़ को ये गड़बड़ साबित कर रहा है। तो हम क्या करेंगे इस केस को, क्योंकि गिवन को तो हम रिजेक्ट कर नहीं सकते, तो इस केस को हम क्या कर देंगे, रिजेक्ट कर देंगे, ठीक है, क्योंकि ये गिवन इन्फॉर्मेशन को काट रहा था और ओनली इसी को हम क्या करेंगे, एक्सेप्ट करेंगे, ठीक है। तो ओनली यही केस बचा यहाँ पर, तो ओनली एक्स वन बराबर एक्स टू ही आया, तो अब हम जीत गए। यहाँ पर क्या आएगा, वन वन बन जाएगा। ये दूसरा केस आया था लेकिन इसको हमने कंडीशंस से डिलीट कर दिया, तो ये काफ़ी बड़ा हो गया, लेकिन करते हैं सही है ना, ये बढ़िया क्वेश्चन है। अब हम आते हैं ऑन टू पर। ऑन टू को प्रूव करने का तरीका क्या है, ये तो था अपना वन वन को प्रूव करने का। ऑन टू पर आते हैं तो इसमें रेंज इक्वल टू कोडोमेन हमें प्रूव करना है, ठीक है। कोडोमेन क्वेश्चन में फ्री फोकट में मिल जाती है। कोडोमेन क्या है, ये दूसरा वाला हमने लिख रखा है minus five to infinite, minus five to infinite. हमें रेंज निकालनी पड़ेगी, रेंज के लिए हमें मेहनत करनी पड़ेगी। देखो रेंज मतलब किसकी वैल्यू, एफ ऑफ एक्स की वैल्यू। एफ ऑफ एक्स मतलब ये हमें चाहिए। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, काफ़ी ज़रूरी चीज़ है, वो क्या है कि जब भी ये क्वाड्रेटिक वाले जो क्वेश्चंस आते हैं ना, क्वाड्रेटिक वाले क्वेश्चंस, जैसा कि अभी हमने पिछला क्वेश्चन भी देखा था, इधर देखा था, कहाँ देखा था, हाँ। तो क्वाड्रेटिक वाले क्वेश्चन में जब रेंज होता है ना, रेंज में परफेक्ट स्क्वायर, देखो एक्स का यहाँ पे एक्स स्क्वायर आ गया, लेकिन ये तो सिंपल था तो पता ही नहीं चला, ठीक है। तो रेंज वाले क्वेश्चंस में आप परफेक्ट स्क्वायर बना लिया करो, कब, जब क्वाड्रेटिक का क्वेश्चन आए तब। एक क्वाड्रेटिक फंक्शन की अगर आपको रेंज निकालनी है ना, तो सबसे बेस्ट क्या बना लो, perfect square. F of x क्या चीज़ है, nine x square plus six x minus five. हमें इसको किस में बदलना है, परफेक्ट स्क्वायर के अंदर बदलना है, ठीक है। तो चलो काम स्टार्ट करते हैं। परफेक्ट स्क्वायर में बदलना था ना, जैसे हम किस में करते थे, नाइन्थ टेंथ टेंथ क्लास में करते थे परफेक्ट स्क्वायर वाला कंसेप्ट। चलो आज फिर से लगाते हैं, याद दी ताज़ा करते हैं। एफ ऑफ एक्स बराबर क्या है, nine x square plus six x minus five. कैसे करते हैं, एक्स स्क्वायर का ऑप्शन क्या है, नो, कॉमन ले लो। चलो ठीक है, कॉमन ऐसे ले लो आप, तो क्या बन जाएगा ये, कॉमन लेंगे तो क्या मिलेगा, आ, वैसे नाइन एक्स स्क्वायर है तो यार ये थ्री एक्स तो हो ही गया ना। तो मतलब मैं ऐसा करना चाह रहा हूँ कि फटाफट देखो सिक्स एक्स है, ये प्लस का है, तो ये बात तो पक्की है कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर बनेगा, सिक्स एक्स प्लस का है ना, इसका बनेगा। तो अभी एक डायरेक्ट मेथड भी मिल गया, तो ऐसे कर लेते हैं। देखो ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, a square plus two a b plus b square. और अपना क्वेश्चन क्या है, nine x square plus six x minus पाँच। तो जो ए स्क्वायर है ना वो तो नाइन एक्स स्क्वायर हो गया, क्यों, नौ थोड़ा सही नंबर मिल गया मेरे को इसलिए मैं रुक गया, नहीं तो मैं नौ कॉमन ले लेता। ये नौ खुद ही परफेक्ट स्क्वायर है, है ना, तो ये three x square sorry three x का होल स्क्वायर हो गया नाइन एक्स स्क्वायर, किसका, थ्री एक्स का होल स्क्वायर। तो नाइन एक्स स्क्वायर को लिख दूंगा मैं थ्री एक्स का होल स्क्वायर, ठीक है। तो ए का काम कौन कर रहा है, थ्री एक्स, ए बराबर थ्री एक्स हो गया। अच्छा two a b, two a b का काम कौन कर रहा है, सिक्स एक्स, तो टू ए बी बराबर सिक्स एक्स। अभी हमने निकाला ए बराबर थ्री एक्स है, ये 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 थ्री एक्स है, ये टू इन टू मल्टीप्लाई में है और बी यहाँ पर है बराबर सिक्स एक्स। ये सिक्स एक्स हो गया, सिक्स एक्स सिक्स कर दिया, बी बराबर वन आ गया, तो बी का काम कौन करेगा, वन करेगा। तो कैसा हो गया ये, इस सिक्स एक्स को अगर कन्फ्यूजन हो रहा तो आप ऐसे लिख लो यार, सिक्स एक्स को लिखो two into three x into one लिख सकते हो ना, a square plus two a b, क्योंकि ए ऑलरेडी हम जान चुके हैं कि थ्री एक्स है, तो मैं थ्री एक्स अलग बता दिया। फिर बी भी होता है यहाँ पर, तो बी कुछ है ही नहीं, बचा ही नहीं, तो फिर मैंने वन ले लिया। अच्छा ये है तो इधर इसका वो होता है ना बी स्क्वायर, अगर यहाँ पर टू ए बी आ गया तो फिर बी स्क्वायर भी होना ज़रूरी है, तो यहाँ पे वन का स्क्वायर होना ज़रूरी है। अच्छा वन का स्क्वायर मतलब वन, तो इसको बैलेंस करने के लिए फिर मैंने माइनस वन, मतलब मैंने खुद से मन से प्लस का वन लगा दिया, बैलेंस करने के लिए माइनस वन लगा दिया, और क्वेश्चन में माइनस फाइव है ही अलग से, तो माइनस फाइव साथ में चलता रहेगा। ऐसा हो गया।
अच्छा तो अब देखो यहाँ से लेके यहाँ तक ये परफेक्ट स्क्वायर बन गया, किसका, three x square plus two into three x plus one into one का स्क्वायर, तो ये three x plus one, three x plus one का होल स्क्वायर बन गया, minus one minus five minus six हो गया एफ ऑफ एक्स, ठीक है। तो क्वाड्रेटिक वाले क्वेश्चंस को आप परफेक्ट स्क्वायर में बदल लो। अब देखो इसके बाद में क्या करते हैं, अपना एक्स कहाँ से कहाँ बिलोंग कर रहा है, एक्स बिलोंग कर रहा है zero to infinite, x belongs to zero to infinite, ठीक है। अब ये बताओ, देखो हम क्या करेंगे, हमें रेंज निकालना है, भूलना मत अपना टारगेट, रेंज निकालना है। रेंज मतलब एफ ऑफ एक्स पे कमेंट करना है। एफ ऑफ एक्स मतलब ये, ये मतलब इसको तो चेंज कर लिया मैंने ये, तो हमें इस पर कमेंट करना है। हमें बस ये बताया कि ये जो छोटा वाला एक्स है ना, ये जीरो से इन्फिनाइट में बिलोंग कर रहा है, क्वेश्चन में दे रखा है ये चीज़। अब हमें धीरे धीरे इसके आगे थ्री मल्टीप्लाई करना है, फिर वन जोड़ना है, फिर स्क्वायर करना है, फिर माइनस सिक्स करना, तब जाके हमें क्या मिलेगा, एफ ऑफ एक्स मिलेगा। तो देखो अभी हमें एक्स ही का ही पता है, तो अब मैं तीन से मल्टीप्लाई करूँ तो तीन एक्स बिलोंग्स टू क्या हो जाएगा, जीरो टू इन्फिनाइट। क्यों, इस पूरे को ही तीन से मल्टीप्लाई कर दो, ये थ्री एक्स हो गया, जीरो इंटू थ्री जीरो हो गया, इन्फिनाइट इंटू थ्री वो तो इन्फिनाइट और बड़ा हो गया, ठीक है। अब क्या है प्लस वन, तो आप इधर प्लस वन कर दो, थ्री एक्स प्लस वन, तो ये जो मिनिमम वैल्यू है ना जीरो, इसमें भी वन जुड़ जाएगा, ये भी एक एक लेवल ऊपर चली जाएगी, तो वन। इन्फिनाइट में भी एक जुड़ जाएगा, लेकिन उसमें तो कोई फ़र्क पड़ता ही नहीं है, वो तो अथाह समुद्र है। ये हो गया। अच्छा अब इसका हमें स्क्वायर करने की ज़रूरत पड़ रही है, तो अब इसका स्क्वायर कर दो, तो थ्री एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर बिलोंग्स टू, आप एक का स्क्वायर करोगे तो एक आएगा, इन्फाइनाइट का स्क्वायर करोगे तो इन्फाइनाइट आएगा, तो वन टू इन्फाइनाइट बन गया ये, ठीक है। सब पॉजिटिव तो है ही पहले से, तो कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे माइनस सिक्स करना है, तो मैं इसमें माइनस सिक्स कर दूंगा, थ्री एक्स प्लस वन का whole square minus six belongs to, इसमें भी माइनस सिक्स हो जाएगा, तो वन माइनस सिक्स माइनस पाँच हो गया। इन्फाइनाइट में से थोड़ा बहुत माइनस करोगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, तो ये इन्फाइनाइट ही रहेगा, ठीक है। तो ये हो गया। इसकी जगह हम क्या रख सकते हैं, देखो थ्री एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर माइनस सिक्स क्या आ जाएगा, एफ ऑफ एक्स आ जाएगा। तो इसकी जगह क्या आ गया, f of x, f of x belongs to minus five to infinite, ऐसे हो गया। अब ये f of x, f of x मतलब रेंज वाली बात आ गई, रेंज क्या होगी, माइनस पाँच से इन्फाइनाइट, ठीक है। और माइनस पाँच से इन्फाइनाइट देखो, माइनस पाँच से इन्फाइनाइट क्या था, कोडोमेन भी था, तो क्या हो गया ये कोडोमेन भी हो गया। तो रेंज इक्वल टू कोडोमेन, इसका मतलब ये जो अपना फंक्शन है ये क्या हो गया, ऑन टू हो गया, वन वन ऑन टू अब प्रूव हो गया अपना, ठीक है। ये एक नई नया तरीका आपके लिए हो सकता है, इसलिए मैंने पूरा डिटेल में समझाया। जब भी मैं ऐसे क्वेश्चन देखता हूँ तो फटाफट वो हो भी जाते हैं ना, उसकी टेंशन नहीं है। कुछ और शॉर्टकट भी हमें आगे मिल जाते हैं, अगर हम अगर आप जेईई मेन और एडवांस की तैयारी करोगे ना तो आपको इनके शॉर्टकट भी मिल जाते हैं कि फटाफट क्वाड्रेटिक की मिनिमम वैल्यू क्या होती है, माइनस पाँच, तो माइनस पाँच से इन्फिनाइट आ जाएगा, ऐसे ऐसे भी तरीके हैं, ठीक है। तो अब हम one one onto prove कर दिया, अब हम इसका इन्वर्स निकाल लेते हैं। देखो दोस्तों ये है अपना f of x nine x square plus six x minus five, और इसको अभी हमने परफेक्ट स्क्वायर में बदला था ना, तो एफ ऑफ एक्स ये बन गया था three x square, three x plus one का whole square minus six, three x plus one का होल स्क्वायर माइनस सिक्स, ठीक है। अब ये परफेक्ट स्क्वायर बनाए ना हमने, इसके दो फायदे हो गए, एक तो वो ऑन टू प्रूव करने में हो गया और अभी अभी इन्वर्स निकालने के उसमें भी इसका फ़ायदा है। तो ऐसा है कि परफेक्ट स्क्वायर बना लोगे ना तो एक तीर दो निशान वाला काम हो जाएगा, एक ही काम से दो निशाने आप लगा लोगे। अब इसका इन्वर्स निकालना है तो इन्वर्स कैसे निकालते हैं, पहली स्टेप क्या है, y बराबर एफ ऑफ एक्स मानो। दूसरी स्टेप क्या है, x in terms of y लिखो। तीसरी स्टेप क्या है, जो x है उसको तो आप रिप्लेस कर दो एफ इनवर्स एक्स से, या फिर तीसरी स्टेप इस बार रहने देते, इस बार थोड़ा अलग कर लेते हैं, डायरेक्ट वो जो चाह रहे हैं ना वैसे ले आएंगे। इतना काम कर दो बस। तो आप देखो दोस्तों, इसको मैं क्या बोल दिया मैंने, y बोल दिया, इसको क्या बोल दिया मैंने, y बोल दिया। तो अब ये सब तो भूल जाओ, ये क्वाड्रेटिक है ना, इसको भी रहने दो, आप डायरेक्ट परफेक्ट स्क्वायर वाली चीज़ लिखो, इसको इसके बराबर लिख दो आप, y बराबर कितना है, थ्री एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर माइनस सिक्स। अगला काम क्या है, x in terms of y, तो अभी तो y है इन टर्म्स ऑफ x, हम चाहते हैं कि x निकालें, x है ना, हम चाहते हैं कि ये x निकालें इन टर्म्स ऑफ y, तो x के इधर जो भी है ना साइड में, इन सब को एल एच एस में भेज दो। तो सबसे पहले ये माइनस सिक्स इधर आ जाएगा, तो क्या बन जाएगा, y प्लस सिक्स बराबर, ये क्या बना फिर, थ्री एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर। अभी जो स्क्वायर है ना स्क्वायर, इसको इधर भेज दो तो क्या मिलेगा, तो रूट वाई प्लस सिक्स, जो भी प्लस माइनस, ये प्लस माइनस लगाना मत भूलना, ये क्या हो गया थ्री एक्स प्लस वन, ठीक है। यहाँ से अभी हमें x निकालना है, तो अब इस वन को इधर भेज दो तो क्या हो जाएगा, plus minus root y plus six minus one बराबर थ्री एक्स। अब थ्री को इधर भेज दो तो थ्री इसके डिवाइड में आ जाएगा, क्या बन जाएगा, plus minus root y plus six minus one divide by three, क्या आ गया, एक्स आ गया, ठीक है। पहले आगे रिप्लेस वगैरह आगे कुछ भी करने से पहले यहाँ पे प्लस या माइनस डिसाइड कर लो। तो देखो वही, जब भी यहाँ पे प्लस माइनस का डिसीजन लेना हो आप इसको याद करो, डोमेन क्या है, आर प्लस, मतलब एक्स क्या होना चाहिए, प्लस होना चाहिए, मतलब पॉजिटिव या जीरो होना चाहिए। तो यहाँ पर मैं क्या लूँगा, देखो चूँकि यहाँ पे लिखूँगा चूँकि x belongs to R plus, तो यहाँ पे एक प्लस का साइन है और एक माइनस का साइन है। अगर मैं माइनस का साइन लूँगा तो माइनस ये अंडर रूट वाली चीज़, फिर minus one divide by three, ऐसे समझो, ऐसे प्लस को मैंने छुपा लिया, ठीक है, प्लस को छुपा लिया, ये भी माइनस का, ये भी माइनस का, तो अगर मैं माइनस का साइन लूँगा ना तो x का आंसर ही नेगेटिव आएगा, लेकिन x क्या है, पॉजिटिव नंबर है, आर प्लस मतलब जीरो या जीरो से ज़्यादा है तो नेगेटिव तो होना ही नहीं चाहिए। तो फिर मैं नेगेटिव साइन को खारिज कर दूंगा, इग्नोर कर दूंगा, रिजेक्ट कर दूंगा, ओनली प्लस वाला ही रखूँगा। तो यहाँ पर फिर क्या बचेगा, x बराबर प्लस का Root y plus six minus one upon कितना थ्री, ये बचेगा, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ छोटी मोटी बातें मैं जनरली बोलता हूँ कि x को आप एफ इनवर्स एक्स से रिप्लेस कर दो और y, y को x से रिप्लेस कर दो। यहाँ पे आप चाहो तो थोड़ा सा ऐसे भी चेंज कर सकते हो। देखो कैसे, यहाँ पर हमने y को क्या माना है, एफ ऑफ एक्स माना ना, y को क्या माना, एफ ऑफ एक्स। ये जो f है ना, f, f को इधर भेजो, क्या बन जाएगा, एफ इनवर्स वाई बराबर ये क्या हो गया, x हो गया। तो आप ये, ये काम भी कर सकते हो, ये भी हल्का फुल्का काम है, कोई बहुत भारी काम नहीं है। क्या है, x की जगह क्या लिख दो, एफ इनवर्स वाई, तो क्या बन जाएगा, x की जगह एफ इनवर्स वाई बराबर, y को फिर छेड़ो ही मत, क्या हो गया, y plus six minus one upon three, ये बन गया, ठीक है। इसकी मदद से ये अपना हिंट हो गया था, तो ऐसे भी हम कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। नहीं तो आप वैसे रिप्लेसमेंट भी लगा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, एक्सप्रेशन ये आना चाहिए। तो ये भी हमने प्रूव कर दिया। अब आपको दिखा देता हूँ, देखो ये है एफ इनवर्स वाई बराबर दिस, ये दोनों सेम टू सेम आ गए। तो आई होप ये जो तरीका है आपको, अ, समझ में आया हो, अच्छा लगा हो। अब मिलते हैं हम अगले वीडियोज़ के अंदर। Thank you very much.